स्वागत है आप सभी का डीएस information में। ओके, आज का टॉपिक है कि stair कैसे बनाएँ। stair बनाने से पहले क्या आपको जानकारी होना चाहिए, इसके बारे में आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो लास्ट तक देखें। देखिए, जब कभी भी सीढ़ी बनाना होता है तो ये जानना ज़रूरी होता है कि सीढ़ी का जो स्लोप है कि, कितना होना चाहिए। जैसे कि ये स्लोप, ओके, सीढ़ी का जो स्लोप बनाएंगे हम, जैसे कि ये जो देख रहे हैं इस ये स्लोप ऐसा कितने डिग्री पे होना चाहिए ये भी बताएंगे। उसके बाद stair का चौड़ाई, stair का चौड़ाई यानी ये जो stair है इसका चौड़ाई आपको कितना रखना चाहिए, तो मैं रिकमेंड करूंगा कम से कम आपको तीन फीट रखना चाहिए। कितना? तीन फीट रखना चाहिए। और एक स्टेप जो बनता है, जो यहाँ पे एक स्टेप बना हुआ दिख रहे हैं, इसका हाइट कितना होना चाहिए और चौड़ाई कितना होना चाहिए एक स्टेप का। ओके, तो ये जानना ज़रूरी होता है। देन इसके बाद ही आपको stair बनाना चाहिए, तब स्टेप आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये देख रहे हैं, तो ये आपका stair के चौड़ाई तो मैं बता दिया कितना रखना है आपको, तीन फुट। ये लैंडिंग है, ये लैंडिंग मीट ठहराव बोलते हैं। इसका चौड़ाई कितना रखना चाहिए, तो जितना आप stair का चौड़ाई रखते हैं, यानी ये वाला जितना आप चौड़ाई रख रहे हैं, या कि ये तीन फुट रख रहे हैं, तो ये भी आपको तीन फुट रखना है। तो देखिए ये फ्लाइट, ये फ्लाइट वन हुआ, ये देख रहे हैं फ्लाइट वन, यानी कि ग्राउंड फ्लोर नीचे से चढ़ रहा है, ओके, और ये स्लैब की ओर जा रहा ऊपर की ओर, यानी कि फ्लाइट दो, फ्लाइट वन और फ्लाइट टू, ओके, तो दो फ्लाइट है। तो यानी कि ये जो पूरा जो लैंडिंग का जो चौड़ाई हो जाएगा तीन फीट, लेंथ हो जाएगा कितना, ये यहाँ से यहाँ तक लेंथ जो है आपका छः फीट हो जाएगा। छः फीट कैसे, ये फर्स्ट फ्लाइट का तीन फीट और सेकंड फ्लाइट जो है आपका ये तीन फुट। यहाँ पे भी देख रहे हैं कि फर्स्ट फ्लाइट इसके, ये देखिए एक फ्लाइट हो गया, ये एल शेप में बनाया गया है। तो कितने टाइप का बना सकते हैं stair, इस पे फिर मैं थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ। ओके, तो देख लीजिए, एक क्या होता है कि आप एल शेप में बना सकते हैं, एल शेप में इस तरह से stair बना सकते हैं। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इधर स्लैब की ओर चले जाएंगे, ओके, यानी कि एल शेप stair. ओके, दूसरा आपका कित कौन सा बना सकते हैं, U shape stair, U shape, ये कैसे बनता है, जैसा कि आपको दिखाया मैं, वो ये यू शेप होता है। ओके, तो यू शेप इस तरह बना सकते हैं। देखिए आपका, ये आपका, ये यही अगर प्लान देखेंगे तो यहाँ से ये फर्स्ट फ्लाइट, ये आपका लैंडिंग और ये सेकंड फ्लाइट स्लैब की ओर चले जाएंगे, तो यू शेप। इसी में एक आता है स्ट्रेट stair. कितना स्ट्रेट stair यानी कि सिंगल फ्लाइट पे बनाया जाता है ये stair, ऐसे ये stair, इसको बोलते हैं स्ट्रेट stair. ओके, अब मैं ये बता दूं कि जब स्ट्रेट stair आप बनाते हैं, जब आपको स्ट्रेट stair बनाना होता है तो इसके लिए लंबाई कितना चाहिए, तो कम से कम लंबाई स्ट्रेट stair के लिए आपको चाहिए तेरह फुट। कितना? तेरह फुट। और ये चौड़ाई होना चाहिए तीन फुट। ओके, अब चलिए यू शेप stair जो है उसके लिए हम जान लेते हैं, एरिया जान लेते हैं किसके लिए चाहिए। तो यू शेप stair बनाएंगे तो कम से कम आपको होना चाहिए, ये लेंथ आपका दस फुट होना चाहिए और ये चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक आपको कितना होना चाहिए, छः feet minimum size of a stair. U shape stair अगर बनाएंगे तो इतना आपको स्पेस छोड़ना चाहिए। नेक्स्ट मैं बात कर रहा हूँ, अगर एल शेप आप stair बनाना चाहते हैं, एल शेप, एल शेप इस तरह का, ओके, तो देखिए तीन फीट चौड़ाई रखेंगे तो ये तीन फीट चौड़ाई तो आपको चाहिए, यहाँ तीन फीट, ये भी आपका यहाँ पे भी तीन फीट, लेकिन यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ होगा आपका दस फीट होना चाहिए और यहाँ से यहाँ तक ये भी आपका दस फुट होना चाहिए, ये भी आपका दस फुट होना चाहिए टोटल। तो कहने का मतलब ये है आप इसका एरिया आप सीख गए। ओके, अब नेक्स्ट मैं बात करता हूँ stair का चौड़ाई भी मैं बता दूँ। देखिए यहाँ पे थोड़ा समझने वाला stair इस टाइप का बनता है और मैं आपको बता दूँ कुछ इस टाइप का देखते हैं, ये ये आपका stair. ओके, तो ये चौड़ाई तो आप जान गए कितना तीन फीट रखना है, लेकिन ये जो राइजर है यानी कि इसको यानी एक टप्पा का हाइट कितना रखना चाहिए, तो छः इंच से लेकर के सात इंच के बीच में रखिए आप, तो कंफर्टेबल माना जाता है। अगर सात इंच से ज़्यादा रखेंगे तो चढ़ने में थोड़ा परेशानी होगा। जिस पे आप पैर रख के चढ़ते हैं, जैसे ये, इसको बोलते हैं टी, टी से मैं डिनोट कर रहा हूँ, इसको बोलते हैं ट्रेड।
टी हो गया ये। ओके, और इसको बोलते हैं, ये जो एक टप्पा का हाइट है इसको राइजर बोलते हैं, आर से मैं डिनोट कर रहा हूँ। ओके, तो टी जिस पे पैर रख के चढ़ते हैं इसको, इस पे इसका कितना चौड़ाई रखना चाहिए, दस इंच कम से कम। ओके, मैं रिकमेंड करूँगा आप दस इंच पे बनाएँ। ओके, तो देखिए जब स्टेयर हम बनाते हैं ऐसे, इसका एरिया आप कैलकुलेट करना होता है। तो एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे ये डिपेंड करता है स्लैब का हाइट पे, कि आप इसका स्लैब हाइट जो छत का ऊंचाई रख रहे हैं तो हाइट कितना रख रहे हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा जब कभी भी घर बनाएं तो आप साढ़े दस फुट इसका हाइट रखें, स्लैब का हाइट। अब देखिए number of a riser calculate करना होता है। जब स्टीयर हम बनाते हैं यहाँ पे देखिए, ओके, इस तरह के स्टीयर बनाएंगे तो स्लैब हाइट आपका कितना हो गया, दस फुट छः इंच। और एक का हाइट, इसका हाइट जो मैं बताया, एक राइजर का हाइट कितना आपको मैं बताया, छः इंच रखिए। तो देखिए अगर हम इसमें से स्लैब हाइट में से और एक राइजर का हाइट से भाग देंगे तो नंबर ऑफ ए आर निकल जाएगा। कितना, नंबर ऑफ ए आर। तो नंबर ऑफ, यहाँ पे सीखिए, number of R is equal to slab height, slab height divided by कितना हो जाएगा, हाइट ऑफ, ऑफ आर का। तो देखिए ये कितना हो गया आपका, दस फुट, यानी दस फुट छः इंच, अब भागे में आपका छः इंच। तो किसी एक यूनिट में आपको चेंज करना होता है, जैसे कि एक फुट बराबर होता है बारह इंच, तो उसी तरह हम दस फुट को अगर बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक सौ बीस इंच हो जाएगा। क्लियर? ओके, अब प्लस में छः इंच है तो एक सौ छब्बीस इंच टोटल हो जाएगा। तो आप क्या करें, number of R is equal to, देखिए एक सौ छब्बीस, सॉरी हाँ एक सौ बीस प्लस में छः यानी कि छब्बीस इंच और डिवाइडेड बाई छः इंच कर देंगे तो ये कितना आएगा आप कैलकुलेट कर लीजिए, यहाँ से सीख लीजिए कि one twenty six divided by six यानी आर is equal to निकल जाएगा। ओके, तो देखिए ये कितना आ गया आपका, ट्वेंटी वन नंबर, यानी कि R is equal to twenty one number, R is equal to twenty one number. देखिए आपका ये जो राइजर है आपका यहाँ पे, तो ये तो ट्वेंटी वन निकाल दिए, कितना ये ट्वेंटी वन निकल गया, लेकिन ये जिस पे पैर रख के चढ़ते हैं यानी टी इज इक्वल टू के कैसे निकालें, तो टी इज इक्वल टू होता है आर माइनस वन। ये क्यों होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। जब कभी भी आप स्टीयर बनाते हैं, ओके, तो ध्यान दीजिए यहाँ तक स्टीयर, तो ये स्लैब एक छत में चला जाता है यहाँ तक, तो ये आपका क्या है, ये जो है आपका आर और ये आपका क्या है आपका टी, तो एक टी क्या है आपका एक स्लैब में आ गया, इसलिए टी इज इक्वल टू होता है आर माइनस वन। क्लियर। तो अब आप निकाल लिए, तो टी अब एरिया आपको निकालना है, जैसा कि मैंने बताया। देखिए पूरा स्पेस जो है आपका पास, ये एरिया निकालना है, तो ये इस टाइप के आप स्टेयर बनाएंगे, ध्यान दीजिए इस टाइप के स्टेयर बनाएंगे, तो नंबर ऑफ टी जो होगा ये टेड, ये कितना बनाएंगे, ये इधर डॉट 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 कर देता हूँ, इधर डॉट डॉट, ओके। तो टी इज इक्वल टू आपको दस इंच रखना है, ओके। और टोटल नंबर आपका कितना निकाले हैं, यानी ट्वेंटी नंबर, यानी कि आर माइनस वन करेंगे तो टी निकलेगा, तो यानी कि ना ट्वेंटी नंबर, तो इस तरह के ट्वेंटी ये हो जाएगा। तो ये पूरा हम ट्वेंटी जैसे one two three four five इसी तरह ट्वेंटी आपको बनाना होगा। तो इस तरह लेंथ कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट मैं वीडियो लेकर आने वाला हूँ कि इसका एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।